है गाइस इसमुकल चाहिए के सफ लिस्टेंग्स वेलकम तू ये अने अने अधर एपिसोड ऑफ टेक्स्टाइब आज में स्टाट करते हैं वीवो के साथ है वीवो ने एक निया स्मार्टफोन वीवो वाइफिटी लांच कर दिया है चाइना में 1698 यूवान इसका प्राइस रखा गया और मेरे साब से थोड़ा सा प्राइस ज्यादा है बहुत ही ज्यादा है विकिस 20,000 के आसपस अगर वावे का एक निया स्मार्टफोन वावे वाई 8S अब लीक होके आगया उसके रेंडर इमेजीज लीक होगे है एंडर इमेजीज को अगर आप ध्यान से देखें तो आपको रियर के तरफ एक डूल रियर केमरे सेटप देखने को मिलती है और फ्रंट के तरफ आपको एक व स्मार्टफोन लांच कर रहे हो वावे वाई 8S करके बट स्टिल एक इतनी बड़ी नौच वाले स्मार्टफोन को 2020 में लांच करने का क्या मतलब बनता है What's your take on the same? Do let us know in the comment section down below वीडियो में अगे बदन से बहले कल का पोल देख लेती है कल आमने आपसे question बुच आता इसली भले ही iqoo Neo 3 का price OnePlus 8 से बहुत कम हो बट नहीं ऐसा नहीं हो है People have started thinking practically now and 75% लोग कहरें that iqoo Neo 3 is you know better a better option when compared with the OnePlus 8 smartphone So यह बहुत यह एक interesting यहाँ पर पोल का result दिखने हो मिले और आज के पोल का question आपके लिए है कि iqoo Neo 3 smartphone अगर इंडिया में लांच होता है Considering the fact that it does not have an emulet panel and considering the fact that it does not have those monster buttons इसमें आपको IPS LCD मिलेगी but 144Hz refresh rate देख मिलेगा क्या आप iqoo Neo 3 smartphone को purchase करेंगे Considering that of course it has flagship level specifications Do let us know in the poll up above आगे बढ़ते हैं Laptops की realm में and Lenovo और HP दोनों ही companies ने एक free laptop repair campaign या फिर एक repair program स्टार्ट किया है Due to the ongoing pandemic and the ongoing lockdown बहुत सर लोग है जो work from home के चक्कर में अपने laptops पे dependent है अपना सारा office का काम करने के लिए इस बारे में मैंने कुछ time पहने भी बात की थी I guess last Sunday stuff में कि भगवान ना करें अगर किसी का laptop खराब हो गया तो आज के time पे बहुत दिक्कत होजेगी कि किसी भी बन्दे को work from home करने में Be it a student or a person who is working from home So Lenovo और HP ने एक नया initiative निकाला है घर आके आपके laptops को repair कर देंगे अगेर इसके अबार में full details वोया जो है उसके लिए मैं आपको नीचे source link एक लगा दूँ description section में आप जाके check out कर सकते हैं उस पूरे article को आगे बढ़ते हैं OnePlus की तरफ हैं OnePlus की तरफ से बहुत सारी news निकल कर रही है सबसे बहुत सार्ट करते हैं OnePlus 6 और OnePlus 6T से तो company ने officially अब confirm कर दिये कि इन दोनों ही smartphones में आगे चलके हमें कोई भी open beta software build हमें नहीं देखने को मिलेगा so company की तरफ से अब इसके लिए beta का program अगरा बंद हो चुका है because of course OnePlus 7T or OnePlus 7 series in total is now the second series what I mean to say is it's no more the flagship series so OnePlus 8 एक हमरे पस पढ़ा हुए number series और OnePlus 7 जो की दूसरी number series है so OnePlus 6 kind of is old now and company ने officially बोल दिया कि इसमें हमें अब open beta updates जो builds बगरा है वो देखने को नहीं मिलेगी आगे बात करते है OnePlus 8 Pro smartphone की जो की company का current flagship smartphone है but still current flagship होने के बाद भी before even the smartphone gets launched in India as in sale पे जाने से ही पहले कुछ नहीं problems वगर आप निकल के आगी है कुछ लोगों ने report किया है कि OnePlus 8 Pro में उनको एक green tint देखने को मिल रहा है डिस्पले तो जैसकि आप screen पे भी देख सकते हैं OnePlus ने इस चीज़ को at least बहुत अच्छे तरीके से अगला जो OTA update आएगा उसमें वो try करेंगे इस चीज़ को fix करने की developers are as of now looking into the matter so this is something you should keep in mind यह जो green tint है अभी के लिए of course मेरे पास भी यह device नहीं है और इंडिया में किसी भी reviewer के पास यह smartphone नहीं आया so आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए मेरी suggestion यह रहेगी कि lockdown के immediately बात अगर यह smartphone या कोई भी smartphone sale पे जाता है आपको at least 5-7 दिन का वेट करना चाहिए and wait for you know honest reviewers to give your review of the same then only आपको एक smartphone को purchase करना चाहिए आगे परते हैं Xiaomi कि तरफ है Mi A3 smartphone बहुत time से चरचा कर रहा है because Mi A3 का Android 10 update है वो बहुत बार company ने उसको rollback कर लिया because of a lot of reasons Xiaomi ने finally Mi A3 Android 10 update फिर से re-re-re-re-re-release कर दिया because this is the fourth time I believe Mi A3 में Android 10 update आया है और इस बार ही मैं expect करूंगा कि इस update में ज्यादा कुछ vulnerabilities और bugs ना हो अगर आपके पस एक Mi A3 smartphone it's good news for you आप आज है अपने smartphone को Android 10 update के साथ of course update कर सकती है आगर बढ़ते हैं Huawei Nova 7 की तरफ है Huawei Nova 7 series of smartphones launch हो चुकि है China में 7, 7 SE और 7 Pro 3 smartphones launch हो इंके prices और specifications में आपको screen पे दिखा रहा हूं and जो भी leaks वगर आया थे almost वही चीज़ें हमें देखने को मिल रही है Nova 7 और 7 Pro में हमें Kirin 985 Gipset देखने को मिलता है और Nova 7 SE में हमें Kirin 820 Gipset देखने को मिलता है तीन ही smartphones 5G smartphones है तीन ही smartphones में 4000 mAh बैटरी और 40W की fast charging support देखने को मिलती है पीछे की तरफ cameras घरा थोड़ थोड़े अलग है तीन ही smartphones में और सामने की तरफ SE और 7 में हमें single punch hole selfie camera देखने को मिलता है जबकि 7 Pro में dual punch hole selfie camera देखने को मिलता है तीन ही smartphones Android 10.0 with EMUI 10.1 out of the box आगे बढ़ते हैं Samsung की तरफ and Samsung TVs में एक नया update आया जिसके तुरू हमें Apple Music integration देखने को मिल जाएगी आगे से Samsung के TVs में आगे बढ़ते हैं Asus की तरफ and Asus Zenfone Max M2 जो की एक अच्छा कासा पुराना smartphone है इसमें Android 10 update अबाला start हो चुक है so if in case you own an Asus Zenfone Max M2 smartphone it's time for you to hit the update button out there आगे बढ़ते हैं Realme की तरफ and Realme की तरफ से भी बहुत interesting news निकल के आ रही है first of all आप start करते हैं Realme के charging animation के साथ and Realme UI के साथ Realme को बहुत सरो लोगों ने Realme community पे एक suggestion दिया था कि उनकी charging animation है it should be revamped and Realme appears to have considered that and Realme का upcoming Realme UI update आएगा उसमें पता चल रहा है कि एक नई charging animation देखने हो मिलेगी and अलग-अलग solar system based हमें animations देखने हो मिलेगी depending on your particular devices charging speed so 20W से लेके 30W की hook charging है उसमें आपको अलग charging animation देखने हो मिलेगी जो मैं आपको screen पे दिखा रहा हूँ आगे 30-50 अलग है 50-65 अलग-अलग आपको तीन तरह की charging animations देखने हो मिलेगी Realme के devices में following the upcoming Realme UI update और साथ ही साथ Realme X3 Super Zoom smartphone जो सबसे पहले NBTC certification website पे आसा सबसे पहले मैंने ही आपको उसके बारे में बताया था वो smartphone आज Bluetooth SIG certification website पे भी file हो चुक है में मन्त में भी बहुत सारे smartphones lined up है पहले हफते में ही उसके बारे में बात में बात करते है पहले बात करते है Meizu 17 की इसका rear जो है मने आपको कल दिखा दिया था that this was how the Meizu 17 was going to look like आज इसके कुछ नए protective skins निकल का है company की तरफ से official है and this is how these skins are going to look like again Meizu 17 अगर India में आता it would have turned to be a very good smartphone India में Meizu के smart phones नहीं आते इसके बारे में आपको के लगता है do let us know in the comment section down below आगे बढ़ते हैं LG की तरफ and LG ने honestly बता रहा हूं इसले 2 साल से कोई बहुत धंका phone नहीं लांच किया and बहुत धंके phone लांच किया भी होंग उसको बंद करके अब scrape करके वो एक नहीं LG Velvet series of smartphones ला रहे हैं LG Velvet जो होगा वो कही न कहीं उन लोगों को appeal करने माला है जिनको smartphone में power जाधा नहीं चाहिए style जाधा चाहिए so again people like stylist things who are into more into you know good looking smartphones good looking smartphones को या बात करें अगर हम तो Oppo Reno 2 जो smartphone में को कल यादा है कि यार this is one of the best looking smartphones so इसको मैंने अब use करना start कर दिया है so इसको मैं इसलिए यूज कर रहा हूँ because जो इसका camera module है similarly हमें LG Velvet के जो पहला smartphone होगा उसमें भी देखने को मिलेगा top left corner पे इसको company carrier rain drop design so हमें 4 cameras देखने को मिलेंगे रियर पे आज कर दिया कि LG Velvet smartphone May 7th 2020 को launch होने वाला है अभी के लिए global launch का पता नहीं बट उनके home ground में तो ये 7th of May को launch होई जाएगा जहां तक मैंने आपको बतायाएगी यह smartphone design पे जादा focus करेगा performance वगरा नहीं इतनी अच्छी होगी बट अगें 865 बगरा जो है वो company के रही इत्ताम ऊपर नहीं जाने वाले है अभी के लिए हम mid range 5G processor बगरा पे ही दिलाइग करेंगे आगे बढ़ते हैं OPPO की तरफ हैं कल मैंने आपको पताया था कि OPPO Ace जो Ace 2 smartphone चाइना में आ गया या फिर OPPO का जो wireless charging tech है वो बहुत जल्दी global होने वाला है आगे बढ़ते हैं IQ की तरफ and yes कल IQ miss out कर गया IQ3 के नए prices को बताने में बट आज company ने officially confirm कर दिया है Press release भी मेरे पास आ गया है IQ3 smartphone का price cut आ गया है and up to 4000 rupees का हमें price cut देखने को मिल रहे so 865 processor अगर आप लेना चाहते हैं आपको अब यह इस particular price range में देखने को मिलेगा unfortunately इना जो इसका 5G variant था वो अभी भी जादा कुछ सस्ता नहीं हुआ 2000 rupees फिर भी आपको वहां पे कम देखने को मिल जाएंगे अब इसके लिए बहुत सारी reason हो सकते है इसके permanent, again permanent price cut के first reason could be of course company का IQ3 इतना जदा sale नहीं हो रहा होगा इंडिया में इसलिए हो सकते हो नहीं कम कर दिया second reason could be the advent of the upcoming Mi 10 and the OnePlus 8 series and a lot of other 5G smartphones जो इंडिया में जल्दी ही launch होने वाले हैं और में भी Realme X50 Pro ने अच्छा perform कर दिया हो second or third reason ही हो सकते है lockdown के चकर में, again it could be anything, the reason could be anything but the end customer is going to be very happy because IQ3 smartphone एक अच्छा कासा power packed smartphone है, again I am telling you, अगर आपने अभी तक मेरा IQ3 का pros and cons वाला video नहीं देखा आप card section में जाके check out कर सकते हैं, मैं इसके बारे में आपको जितना अच्छी पता सकता था, I have already tried my level best to do so, आगे बड़ते हैं, Xiaomi के तरफ है, the Mi Watch Color, जो की बहुत time पहले launch हुई थी, China में, उसका एक नया Keith Haring special color variant launch होने बले है, 27th of April को, of course, alongside Mi UI 12 and the Mi 10 youth smartphone, and color variant में आपको screen पे दिखा रहा हूं, बड़ उसके साथ important बाते हैं, Mi UI 12 की कि आप इस leaked screenshot में देख सकते हैं आगे बड़ते हैं, Xiaomi के Mi 10 youth smartphone की तरफ है, आज की news खतम करते हैं, Mi 10 youth के साथ, बहुत जल्दी यह smartphone launch होने वाला है, China में, of course, 27th of April को launch हो रहा है, and इसका Indian launch भी most probably होने वाला है, इसको मैं जल्दी आपको confirm करके बता दूँगा, nevertheless, आज की बात करते हैं चार cameras थे, चारों की specifications features वगरा थोड़े फुत निकल के आ चुके हैं मैं आपको screen पे दिखा रहूँ, मैंने tweet करके आपको इसके बारे में अल्रडी बता ही दिया था, but यह smartphone of 10a पे भी आ चुका है 6.57 इंजी की हमें AMOLED display देखने हो मिलेगी, meet and youth smartphone में 8GB RAM इसमें definitely देखने हो मिलेगी, 118GB internal storage देखने हो मिलेगी and processor की बात कीज़ए तो octa core snapdragon processor होगा because यह smartphone आज geekbench database पे भी आ चुका है, 10a पे भी आ गया है geekbench पे भी आ गया है, so geekbench पे processor का नाम तो नहीं बता, but अगर 5G smartphone है, octa core processor इसमें होने वला है, तो हम expect कर सकते हैं कि या तो यहां पे 765 processor होगा या फिर 765 G processor होगा इसके अलाबा, मुझे कोई snapdragon का mid range processor दिख नहीं रहा है so 865 इसमें होने के chances कम है, आप confirm लेके चलिए 7 CDs का processor आपको धन्यवाद, Tecno Salman Welcome to the Stuff Listings Army and I hope आपको मेरी वीडियो पसानाएंगी आगे भी चिका साइदे आगे करें, हाई bro, please compare iqoo Neo 3 camera versus K30 Pro and why 64 Megapixels are not coming and I love your tech news, thanks a lot for loving the tech news जैसे ही, the moment iqoo Neo 3 and the K30 Pro launch in India, I'm pretty sure that I'll be getting the review units of both these you know, particular smartphones, so I'll be comparing both of them, as far as that 64 Megapixel thing is concerned, I'm not honestly that much concerned because again, you know, when they launch a 108 Megapixel camera smartphone, then we say resolution count doesn't matter and when they don't launch, you know 64 or 108, then we keep on complaining that okay, 48 Megapixel camera smartphone in a flagship it's wrong, हमारी दुनिया कातम होगी ये हो है, so again we have to understand as to what we actually want, 5G smartphone launch होता हम कहते है, do we need 5G 4G launch होता हम कहते है कि 4G in 2020, ये तो लानत होगी तो ठीका कहीन कहीन, we have to set our priorities right here 48 Megapixels or 64 Megapixels that won't matter much if we know our priorities if iQoo Neo 3 for example, if people don't want an IPS LCD panel, iQoo has given them an AMOLED display smartphone or we can choose any other brand's smartphone, so मैंने कुछ 3-4 Sunday stuff पर एक बात बुली थी that no company, trust me, no company is ever going to give you a smartphone which has everything अगर आपको एक smartphone में सब कुछ मिल जाएगा तो उसका प्राइस जादा होगा आपको नहीं एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमें 20,000 में 108 Megapixels भी होगा 865 होगा, AMOLED होगा और 144 Hz होगा या 500 Hz होगा उसके बाद बैटरी हमारी 10,000 mAh होगी 100 watts fast charging होगी, wireless वो भी reverse wireless भी वो support करता होगा और SIM मेने डालना पढ़ेगा, call अगर हो जाएगा dream phone, dream phone ही रहेगा it has been the dream, मेरा भी हमेशा से एक ऐसा phone आजाए, बट ऐसा phone कभी नहीं आने वाला है so we'll have to settle down on whatever smartphones are available in the market location का पाड़े आगे गाले है भाई, only Hindi में tech news दो, location मैं बहुत try करता हूँ जितना मैं Hindi में आपको tech news दे सकता हूँ but again there are certain words and some people अब यह जो मैंने जिनका पिछे comment pick किया था, मेरे साब से उनको जादा Hindi समझ नहीं आती है so that's why I try to you know do a mixture of both so that at least जो लोग Hindi नहीं समझती है उनको कुछ idea हो जाए कि मैं क्या बात कर रहा हूँ बहुत सारे you know Chinese smartphones की launches होती है उसमें आपने देखा सब्सक्राइब करें that's why I try to keep a mixture of both but still मैं जितना ज्यादा Hindi में बात करूँ Hindi में ही बात हो so there you go guys that's all for today's Tech Stuff I hope you like the video if you did like the video don't forget to like, share and subscribe if you haven't already God bless you all peace